सोनी पत में अपराद का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है ताजा मामला सामने आया है मेहन्दी पूर गाउं से जहां बाइक सबार कुछ हमलावरों ने एक युवक पर कई राउंड फाइरिंग की गोली लगने से 26 साल के निखिल की मौत हो गई आशंका जताई जा रही है कि हमलावरों ने फाइरिंग गैंग वर के चलते की मृतिक निखिल के भाई ने कामी गाउं के दो युवकों पर हत्या कारोप लगाया बता दें कि मृतिक निखिल भी कई मामलों में नामजद रहा है फिलहाल पुलिस ने शर्फ पोस्मॉटम के लिए भीचवा दिया है और मामले की जांच की जा रही है